नमस्कार दोस्तों, मैं पूनम आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने cooking channel cook with Poonam में। दोस्तों, आज हम बनाएँगे मूली का पराठा और अगर आप इस ट्रिक के साथ मूली के पराठे बनाएँगे तो आपके पराठे कभी भी फटेंगे नहीं और बिल्कुल फूले फूले से बनेंगे। तो चलिए मैं आज आपको बताती हूँ कि मैंने इसको किस तरह से बनाया है, मगर उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो बगल में घंटी का निशान है उसको भी प्रेस कर दें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। आइए मैं आपको बताती हूँ कि इसको हमने किस तरह से बनाया है जिससे ये इतने फूले फूले बने हैं और फटे भी नहीं हैं। चलिए मैं आपको बताती हूँ। तो ये देखिए हमने मूली ले लिया है और जिसको हमने अच्छे से छील लिया है और करीब हमने पाँच से छः मूली ली है, इसको हमने छील लिया है और अब इसको हम अच्छे से धुल लेंगे और धुलने के बाद इसको हम कद्दूकस कर लेंगे। तो ये देखिए हमने कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसमें क्या करेंगे, नमक डाल के और इसको हम 10 से 15 मिनट के लिए इसी तरह से ढक के रख देंगे। इससे क्या होगा कि मूली में बहुत ज़्यादा पानी होता है तो जब हम इसको इस तरह से करके रख देंगे तो जितना भी मूली को पानी छोड़ना होगा वो पानी छोड़ देगा और उसके बाद उसको निचोड़ के हम निकाल लेंगे। तो इसलिए हमने इसमें नमक डाल दिया और ढक के हम इसको रख देते हैं कब से पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तो अब पंद्रह से बीस मिनट हो गया, देखिए कितना ज़्यादा पानी ये छोड़ा है और चूँकि आजकल की मूली बहुत ताज़ी होती है तो उसमें से पानी भी बहुत ज़्यादा निकलता है। अब हम इसको इस तरह से दबा दबा के इसका सारा पानी निचोड़ देंगे। आप चाहे तो इसको मलमल के कपड़े में रख के भी अच्छे से निचोड़ सकते हैं क्योंकि यहाँ थोड़ी सी मेहनत लगती है पानी निकालने में। और अगर इसमें से पानी नहीं निकाला जाता है तो अगर हम इसको फ्राई करके बनाते हैं तो भी इसको काफ़ी समय लगता है सुखाने के लिए। लेकिन अगर इस तरह से आप बनाएँगे तो पराठे बहुत अच्छे बनेंगे और बहुत सिंपल और बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और पूरा पूरा मूली का फ्लेवर इसमें आता है और इसमें बहुत ज़्यादा मसाले वगैरह की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। तो अब देखिए हमने इसको सारा देखिए किस तरह से हमने पानी निकाल लिया है और पानी को हम फेंकेंगे नहीं, उसका भी हम यूज करेंगे। तो ये हमारा मूली का निकल गया अच्छे से और ये पानी से हम इसके आटा लगाएँगे। तो मूली के जितने भी न्यूट्रिशन है वो सारे हमारे आटे में मिक्स हो जाएँगे। तो आटे में हम इसमें नमक वगैरह नहीं डालेंगे क्योंकि मूली में हमने नमक डाला है, वो सारा इसके पानी में है। तो अब हम इसको इसी से आटे को हम लगा लेंगे और उसके बाद हम जब आटा लगा लेंगे तो इसको हम ढक के करीब दस से पंद्रह मिनट के लिए आटे को भी हम रख देंगे। तो मैंने सारा आटा इसी से लगाया है और उसके बाद भी हमारा जो है पानी बच गया है, क्योंकि इस समय इतनी ताज़ी मूली होती है, उसमें पानी की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। तो अगर हम इसको इस तरह से नहीं बनाएँगे तो हमारे मूली के पराठे ज़रूर फटेंगे, क्योंकि उसमें पानी ज़रूर रह जाता है। और देखिए इतना हमारा पानी बच भी गया है। तो अब हम क्या करेंगे, मूली में हमने धनिया डाल दिया है और लाल मिर्च डाल देंगे और नमक हम इसमें तभी इस्तेमाल करेंगे जब हमको ये बनाना होगा। तो हमने धनिया और लाल मिर्ची इसमें मिक्स कर दी है और अभी जब हम बनाना शुरू करेंगे तब हम इसमें नमक डालेंगे। तो ये देखिए अब हम इसमें नमक डाल रहे हैं और नमक डाल के हम इसको मिक्स कर देंगे, क्योंकि कितना भी हमने पानी निकाला है, अगर हम इसमें नमक यूज करेंगे तो ये फिर से थोड़ा बहुत पानी छोड़ेगा। इसलिए हमने इसको बनाते समय ही मिक्स किया है ताकि ये पानी न छोड़ने पाए, उससे पहले ही हम बना के अपना तैयार कर लें। तो अब हम थोड़ा सा आटा भी मसल लेंगे और उसी हाथ से हमने आटा मसल लिया है तो थोड़े बहुत धनिया के पत्ती देखिए इसमें लग गए हैं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अच्छा सा फ्लेवर आ जाएगा। तो आटे को भी हमने अच्छे से मसल लिया है और चलिए अब हम रोटी बनाना शुरू करते हैं। पराठे को हम थोड़ा सा लोई निकालेंगे और उसके बाद हम इसमें अच्छे से इस तरह से हम लोई बना लेंगे और उसके बाद थोड़ा सा सूखा आटा लगा के हम इस तरह से कटोरी बनाएँगे और इसमें हम मसाले को भरेंगे। तो जब इसमें पानी नहीं होता तो आप अच्छे से मात्रा में मसाले भर सकते हैं, तो इसका अच्छा सा फ्लेवर आपके पराठे में आएगा। और इसके साथ आप दही से या चाय से या चटनी से किसी भी चीज़ से खाएँ, पराठा आपका बहुत ही स्वादिष्ट लगेगा। एक्स्ट्रा आपको सब्जी वगैरह बनाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब हमने देखिए पराठे को तैयार कर लिया है और अब हम इसको बेलेंगे और आप इसको हल्के ही हाथों से बेलिए। अगर आपने बहुत तेज़ से दबा के बेल दिया तो ये फट जाएगा। तो अब हम इसको सेक लेंगे और सेकने के लिए हमने देसी घी का इस्तेमाल किया है। आप जो भी इस्तेमाल करना चाहें कर सकते हैं, लेकिन पराठों का देसी घी में बहुत ही लाजवाब स्वाद आता है। किसी भी पराठे को आप देसी घी के साथ अगर बनाते हैं तो उसका स्वाद बढ़ जाता है। अब इसको हम धीमे आंच पे ही हमने इसको सेका है, क्योंकि फ्लेम तेज़ करने से पराठे जल्दी से तो पक जाते हैं, लेकिन वो स्वाद नहीं आता जो आप धीमे धीमे अगर पकाते हैं तब आता है।
तो इसको हम धीरे धीरे ही पकाएँगे और तब तक हम दूसरा अपना बेल के तैयार कर लेंगे और इसको हम लग, इसी तरह से होने देंगे। दोनों तरफ़ से अच्छे से हम इसको सेक लेंगे और अभी देखिएगा ये कितना सुंदर फूलेगा, इतना अच्छे से फूल के देखिए तैयार हुआ है कि ये लग ही नहीं रहा कि मूली के पराठे, अक्सर करके मूली के पराठे फटते ज़रूर हैं क्योंकि पानी की मात्रा इसमें इतना अधिक होता है। तो देखिए कितना फूला फूला पराठा हमारा बना है और पराठे हमारे बन के तैयार हो गए हैं। उम्मीद है आपको पसंद आएगा और अगर पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करिएगा। इसको आप चटनी के साथ, चाय के साथ, किसी के साथ सर्व कर सकते हैं। फिर मिलेंगे एक नए रेसिपी के साथ।